तो दोस्तों, आज अप्रैल की 18 तारीख है और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ Hibiscus के बारे में बात करूँगा। ये देखिए, ये मेरे लगभग एक से दो साल पुराने दो हाइब्रिड वाली वैरायटी के Hibiscus के पौधे इन दोनों पौधों को मैंने कुछ 10 से 12 इंच गमले के अंदर ग्रो किया है। और ये देखिए, इन पर कितनी अच्छी क्वांटिटी में इस गर्मी के मौसम में भी, जबकि टेम्परेचर इस समय बहुत हाई हो चुका है, लगभग 40 डिग्री के आसपास का टेम्परेचर है। और इन दोनों पौधों में आप नोटिस करेंगे कितनी अच्छी क्वांटिटी में जो फ्लावरिंग है वो कंटिन्यू चल रही है। साथ के साथ बहुत सी नई कलियाँ, बहुत सी नई शूट्स भी जो कह सकता हूँ वो भी कंटिन्यू निकल रही हैं। तो इसका क्या रीज़न है? दूसरा, जैसे कि आप थंबनेल पर ही देख रहे हैं, स्क्रीन के ऊपर आपने सबसे पहले देखा कि इस खाद के इस्तेमाल से Hibiscus कम फूल देगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ यही शेयर करूँगा कौन सी ऐसी खाद है जिसका आपको Hibiscus के पौधे में खास तौर पर कम इस्तेमाल करना है। अगर उस खाद की ज़्यादा हाई क्वांटिटी आपके गमले के अंदर रहने लगेगी तो आपका पौधा जो है वो कम क्वांटिटी में फूल देगा, उसकी जो कलियाँ हैं वो गिरने लगेंगी। बहुत दिन से कमेंट्स आ रहे थे कि हमारे पौधे पर कलियाँ खिलती नहीं है या कलियाँ गिरती रहती हैं। तो उन चीज़ों के जो रीज़न है वो सबसे बड़ा रीज़न आपके साथ शेयर करूँगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगेगी। Hibiscus का जो ये पौधा रहता है दोस्तों, इसको कह सकता हूँ कि हाई ह्यूमिडिटी और गमले के अंदर मॉइस्चर लेवल को मेंटेन करना, और दूसरी बात मॉडरेट टेम्परेचर, ऐसा टेम्परेचर जो लगभग 20 डिग्री से लेकर 35 डिग्री तक वेरी करता है, ऐसा टेम्परेचर इस पौधे को बहुत ज़्यादा पसंद रहता है। उस कंडीशन के अंदर जब मानसून का समय रहता है, थोड़ा सा टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रहता और ह्यूमिडिटी हाई रहती है, उस समय पर ये पौधे बहुत ज़्यादा अच्छी क्वांटिटी में फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं और कोई भी आपके पौधे में प्रॉब्लम है वो सभी प्रॉब्लम्स उस समय पर निकल जाती हैं, दूर हो जाती हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका जो Hibiscus का पौधा है वो पूरा साल कंटिन्यू फ्लावरिंग करे और सर्दी गर्मी के मौसम में अच्छे से फूल देता रहे, तो जब बहुत ज़्यादा सर्दी या बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम रहता है उस समय इनकी जड़ों को एक सपोर्ट देने के लिए, एक ठंडक देने के लिए इस तरह से कुछ आपको पौधे पर मल्चिंग करनी होगी। मल्चिंग चाहे आप ड्राई लीव से कीजिए या फिर जो भी आपको सूटेबल चीज़ लगे उससे मल्चिंग कीजिए, ताकि मॉइस्चर एक रिटेन रहे गमले की मिट्टी में। चलिए अब बात करते हैं मेन टॉपिक के बारे में, कौन सी ऐसी खाद है जिसका इस्तेमाल इस पौधे में आपको कम करना चाहिए। अगर आप इस पौधे को उस खाद का ओवरडोज देने लगेंगे तो आपका जो पौधा है वो स्ट्रेस में रहने लगेगा। धीरे धीरे टाइम के साथ आप नोटिस करेंगे आपका पौधा फ्लावरिंग बहुत कम करने लगेगा और कुछ टाइम के बाद उस खाद का बहुत ज़्यादा ओवरडोज होने से वो बिल्कुल स्ट्रेस में चला जाएगा, उसकी जो लीव्स हैं वो लाइट ग्रीन कलर के अंदर टर्न होने लगेंगी। तो ये देखिए दोस्तों, ये वो खाद है। ये क्या खाद है? ये डीएपी है, जैसे बहुत से मेरे दोस्त जानते भी होंगे, डाई अमोनियम फॉस्फेट। डीएपी में फॉस्फोरस की क्वांटिटी बहुत हाई रहती है। लेकिन अगर एक नॉर्मल बात करें तो सभी पौधों को तीन मेजर न्यूट्रिएंट्स, जिसमें कि एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम चाहिए होते हैं। लेकिन Hibiscus का एक ऐसा पौधा रहता है जिसको नाइट्रोजन और पोटेशियम अपने गमले की मिट्टी में हाई चाहिए होता है। अगर इसके गमले की मिट्टी के अंदर फास्फोरस की क्वांटिटी हाई रहने लगेगी, फास्फोरस के हालांकि बहुत से विकल्प हो सकते हैं। हो सकता है कि आप पौधे को डीएपी ज़्यादा ना फीड करें, आप उसके जगह पर बोन मिल फीड करते हो या फिर एसएसपी फीड करते हो, या फिर आप किसी सीड शॉप से एनपीके जीरो बावन चौंतीस ईजिली अवेलेबल रहती है सीड शॉप पर, जिसके अंदर नाइट्रोजन ज़ीरो रहता है, फास्फोरस 52% रहता है और पोटेशियम 34% रहता है। ऐसे अगर कुछ फर्टिलाइज़र आप रेगुलरली अपने Hibiscus के पौधे में फीड करने लगेंगे तो आप नोटिस करेंगे आपके धीरे-धीरे जो पौधे में है वो ग्रोथ कम होने लगेगी। इसका मतलब ये कभी भी नहीं है कि Hibiscus के पौधे को फास्फोरस बिल्कुल भी नहीं चाहिए, दूसरे सभी पौधों की तरह इसको भी अच्छी ग्रोथ के लिए फास्फोरस चाहिए। लेकिन मैं कह सकता हूं कि फास्फोरस की जो रेशियो है वो थोड़ी सी कम चाहिए इस पौधे को। अगर आप इसको नाइट्रोजन और पोटेशियम तीन तीन हिस्से फीड करते हैं और फास्फोरस आप इसको एक हिस्सा फीड कीजिए तो आपका जो पौधा है वो अच्छे से ग्रोथ करेगा, अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। दूसरा, अगर आपके प्लांट्स में बहुत ज़्यादा हाई नाइट्रोजन भी होने लगेगी, उसका भी जो इफेक्ट आप देखेंगे, आपके जो पत्तियां हैं पौधे की वो जलने लगेंगी, येलो होने लगेंगी, गिरने लगेंगी और कुछ समय के बाद आपके जो पौधे की कलियां हैं वो बिना खिले ही गिरने लगेंगी। इसलिए आपको इस प्लांट के अंदर खास तौर पर एक जो बैलेंस है वो पोटेशियम और नाइट्रोजन के अंदर बनाकर रखना होगा। उससे आपके जो पौधे हैं वो फ्यूचर में अच्छे से ग्रोथ करेंगे, अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। मैंने पहले भी बहुत बार आपके साथ शेयर किया है कि मैं जो अपने पौधे में Hibiscus के फर्टिलाइज़र फीड करता हूँ वो नॉर्मली बनाना पील का लिक्विड रहता है या ओनियन पील का लिक्विड रहता है। उसके अलावा कभी कभार इसको मस्टर्ड केक फीड किया जाता है, सरसों की खली का जो लिक्विड, और बहुत कम क्वांटिटी के अंदर कह सकता हूँ कि मंथली या दो मंथली एक बार इसको सिर्फ म्यूरेट ऑफ पोटैश। तो इन सभी चीज़ों के अंदर जो पोटेशियम और नाइट्रोजन कह सकता हूँ मिला जुला कर हाई रहता है, लेकिन फास्फोरस खुद ब खुद ही बहुत लिमिटेड क्वांटिटी के अंदर इस पौधे को मिलता रहता है। कभी कभार कंपोस्ट फीड करने से भी इन पौधों को जो फास्फोरस है वो खुद ब खुद लिमिटेड क्वांटिटी के अंदर मिलता रहता है, इसलिए मैं एडिशनल फास्फोरस कभी भी इस प्लांट को नहीं देता। बस इसी चीज़ का जो रिज़ल्ट है मेरे प्लांट्स पर आप नोटिस करेंगे, इन पर लगातार सारा साल जो प्लांट्स की हेल्थ है वो भी अच्छी रहती है। इन पर जो इंसेक्ट या पेस्ट का अटैक है वो भी बहुत कम रहता है। डेली शॉवर करना इन पौधों को पसंद रहता है और इनकी कह सकता हूँ ओवरऑल जो फ्लावरिंग है वो भी बहुत बढ़िया रहती है। तो बस दोस्तों, आप भी कुछ इसी तरह से अपने प्लांट्स को ट्रीट कीजिए, इस खास तौर पर कह सकता हूँ Hibiscus के पौधे को, तो आपको जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा मिलेगा। और इसमें जो फॉस्फोरस रिच fertilizer है वो थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.